Assalamualaikum guys, मैं हूं आपका दोस्त शेख शफाक और स्वागत है आपको अपनी YouTube channel JK job alerts में आज नए एक अपडेट के साथ। अगर आप JK job alerts YouTube channel पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस करना ताकि J&K का कोई भी अपडेट आप मिस नहीं कर पाएंगे। तो गाइज, पंचायत Accounts Assistant की जो रजिस्ट्रेशन है वो चल रही है और अगर आप भी अप्लाई करना चाहते हैं तो कैसे करना है अपनी smartphone में, वो इस वीडियो में आपको पूरा प्रोसीजर देखने को मिलेगा। अगर आप बाहर जाओगे किसी दुकान के पास, किसी कंप्यूटर दुकान के पास, वहाँ पे अप्लाई करोगे तो आपको चार से साढ़े चार तक का अमाउंट आपको वहाँ पे पे करना पड़ेगा और यहाँ पे आपको सिर्फ थ्री फिफ्टी पे करना पड़ेगा जो आपका फ़ी है। तो अप्लाई कैसे करना है, तो सबसे पहले आपको अपने smartphone में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना पड़ेगा। जब आप अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करोगे अपने ही smartphone में तो, तो आपको सर्च बार में जाना है और सर्च बार में आपको टाइप करना है W W W dot J K S S B dot N I C dot in. जैसे मैंने यहाँ पे टाइप किया वैसे ही आपको भी टाइप करना पड़ेगा triple dot J K S S B dot N I C dot in और इसको सर्च करना पड़ेगा। जब आप इसको सर्च करोगे तो आपके पास ऐसा एक इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे तीन डॉट्स मिल रहे हैं, इन पे आपको क्लिक करना है। तीन डॉट्स पे, इन पे क्लिक करने के बाद उसको थोड़ा सा ऊपर करना है और यहाँ पे आपको एक बॉक्स मिलेगा डेस्कटॉप साइट, इस बॉक्स पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपके पास डेस्कटॉप मोड आएगा और आपको फॉर्म फिलअप करने में आसानी हो जाएगी। और उसके बाद आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में जाना है, इसको और थोड़ा सा ऊपर करना है और यहाँ पे आपको एक लिंक मिल जाएगी online application form for class four, तो इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद और एक इंटरफेस यहाँ पे आप देख सकते हैं, कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन और कैंडिडेट लॉगिन। अगर आप फ्रेशर है तो आपको कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। अगर आपने पहले ही क्लास फोर्थ के लिए अप्लाई किया होगा तो आपके पास आईडी होगी, या फिर भी अगर आपने आईडी क्रिएट की है तो आप कैंडिडेट लॉगिन पे क्लिक करना है। तो आप पहले ही जो आपने आईडी क्रिएट की है तो इसी पे आप ओपन कर सकते हैं। तो, तो हम यहाँ पे अभी फ्रेशर है तो हम कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हैं। इस पे क्लिक करने के बाद आपको इसको थोड़ा सा ऊपर करना है और यहाँ पे आपको ये फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पे फर्स्ट नेम, उसके बाद यहाँ पे मिडल नेम और फाइनली यहाँ पे लास्ट नेम आपको एंटर करना पड़ेगा। इसके बाद जेंडर, जो भी जेंडर होगा आपका वो यहाँ पे आप एंटर करना, इस पर क्लिक करना। उसके बाद आपका जो ईमेल एड्रेस है वो भी आप यहाँ पे एंटर करना और ईमेल एड्रेस के बाद आप यहाँ पे अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी एंटर करना। भाई इस नंबर पे कॉल मत करना, ये मेरा नंबर नहीं है, ये मेरे फ्रेंड का नंबर है, ओके। उसके बाद यहाँ पे आप कोई भी पासवर्ड जो आप चाहे अपने हिसाब से आप यहाँ पे पासवर्ड रख सकते हैं। पासवर्ड टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड करना है और उसके बाद आपको यहाँ पे I am not robot पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद
आपको रजिस्टर पे क्लिक करना है।
उस पर क्लिक करने के बाद आपकी रजिस्ट्रेशन हो जाएगी और आपकी आईडी क्रिएट हो गई यहाँ पे। इसके बाद आपको यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस मिल रहे हैं, application form for appointment to class fourth और application form for the post of accounts assistant panchayat. अगर आपने क्लास फोर्थ के लिए अभी तक अप्लाई नहीं किया तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसका भी वीडियो मैंने क्रिएट किया है, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पे आप इसको अच्छे से देख के अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और उसके बाद सबमिट कर सकते हैं। और आपको क्या करना है, अभी हमें पंचायत Accounts Assistant के लिए अप्लाई करना है, तो हम यहाँ पे सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, अप्लाई नाउ पे क्लिक करते हैं। ये हमने अप्लाई नाउ पे क्लिक किया और आपके पास क्या आएगा इसके बाद वो अभी पता चलेगा। नेट स्लो है इसलिए यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। और इसके बाद आपके पास ऐसा एक पेज आएगा और इसको क्या करना है, इसको आपको फिलअप करना है। वो कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे फर्स्ट बॉक्स में आपको सिलेक्ट करना है मिस्टर मिस जो भी है आप, तो वो यहाँ पे आप इस पर टिक करना। मैं मिस्टर पे टिक करता हूँ। उसके बाद आपका नाम वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली शो हो जाएगा। इसके बाद आपके फादर का नाम वो यहाँ पे एंटर करना। फादर का नाम एंटर करने के बाद आपके मदर का नाम वो भी यहाँ पे एंटर करना। और जेंडर यहाँ पे ऑटोमेटिकली पहले ही आपने सिलेक्ट किया। उसके बाद डीओबी, आपका जो डीओबी है वो यहाँ पे सिलेक्ट करना। आपको यहाँ पे 2010 पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कोई ईयर सिलेक्ट करना है जिसमें आप पैदा हुए वो यहाँ पे आप सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको डीओबी हमने सेट किया। डीओबी के बाद आपको वेदर मैरिड, अगर आप मैरिड है तो यस पे क्लिक करना, अदरवाइज नो पे क्लिक करना। Whether you are domicile of J and K, अगर आप यहाँ के ही है तो आपको यस पे क्लिक करना, नहीं तो नो पे ही क्लिक करना। आप यहाँ के ही है मैं जानता हूँ, यस पे ही क्लिक करना। और यस पे क्लिक करने के बाद कुछ ऑप्शंस और मिलेंगे आपको, इनको आपको सिलेक्ट करना है। सबसे पहले आपका डिवीजन, चाहे आप जम्मू के हो या फिर कश्मीर के, जो भी है यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट, कौन सा डिस्ट्रिक्ट है आपका, आप यहाँ पे वो भी सिलेक्ट करना है। मैंने यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट किया। डिस्ट्रिक्ट के बाद आपको यहाँ पे अगर आपकी domicile certificate आपको इश्यू हुई है तो आपको यस पे क्लिक करना है। और यस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे domicile certificate का नंबर और इशूइंग अथॉरिटी, डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट और डोमिसाइल तहसील, आपको यहाँ पे पूरी डिटेल्स आपको एंटर करना है। अगर आपको अभी तक इशू नहीं हुई तो आपको सिंपली नो पे क्लिक करना है। तो नो पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है और आपके पास और एक पेज आएगा। सॉरी गाइस, यहाँ पे नेट बहुत ही स्लो चल रहा है, आप सब तो जानते हैं कि यहाँ पे टू जी है। तो ये यहाँ पे दूसरा पेज आया है और यहाँ पे आपको अपना एड्रेस फिलअप करना है। आपका परमानेंट एड्रेस जो भी है वो आप यहाँ पे फिलअप करना है। उसके बाद आपका जो लोकलिटी है, मोहल्ला, वार्ड नंबर जो भी है, आप यहाँ पे वो एंटर करना है।
उसके बाद यहाँ पे विलेज, टाउन, सिटी वो भी यहाँ पे आप एंटर करना। ये एंटर करने के बाद डिवीजन यहाँ पे आपका कश्मीर या जम्मू है जो भी है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट करना। उसके बाद आपका तहसील, तहसील पे क्लिक करने के बाद जो आपका तहसील होगा वो आप यहाँ पे सिलेक्ट करना। तहसील सिलेक्ट करने के बाद आपका जो ब्लॉक है वो भी आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। ये हमने ब्लॉक को सिलेक्ट किया। ब्लॉक को सिलेक्ट करने के बाद पंचायत, अगर आप जो भी पंचायत का नाम है वो भी आपको यहाँ पे एंटर करना है। ये हमने पंचायत का नाम यहाँ पे एंटर किया। इसके बाद आपका जो पिन कोड है आपके डिस्ट्रिक्ट का वो आप यहाँ पे एंटर करना। Pin code, pin code enter करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। डिटेल्स को फिर से चेक करना, फिर अगर कोई गलती होती है तो इसको आप फिर से चेंज नहीं कर सकते हैं अगर आपने फॉर्म सबमिट किया एक बार तो। एड्रेस फिलअप करने के बाद और एक पेज आपके पास आएगा और यहाँ पे कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस, यहाँ पे ये शो हो रहा है कि correspondence address same as permanent address. अगर अगर आपका कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पे यस पे क्लिक करना है और आपका जो एड्रेस है वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली यहाँ पे भी शो हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमने एड्रेस वहाँ पे परमानेंट एड्रेस पे हमने एंटर किया वो यहाँ पे भी ऑटोमेटिकली शो हो गया है और हमें ये डिटेल्स फिलअप नहीं करनी पड़ी। इसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे एक बार और क्लिक करना पड़ेगा। उस पर क्लिक करने के बाद और एक पेज आपके पास आएगा कैटेगरी। उसके बाद आपको यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट करनी पड़ेगी। यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और open merit, resident of backward areas, schedule caste, schedule tribes, economically weaker sections, Pahari speaking persons, other social caste, resident of areas adjoining line of actual control, international border. जो भी आपको कैटेगरी आती है आप वो यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये मैंने कैटेगरी को सिलेक्ट किया। Are you specially abled person, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है यानी कि कोई अगर हैंडीकैप्ड है तो वो यहाँ पे यस क्लिक करना, अदरवाइज आपको नो पे ही क्लिक करना है। उसके बाद अगर आप एम्प्लॉय है तो यस करना, अगर नहीं है तो नो ही करना। और इसके बाद अगर आप एक्स सर्विसमैन है तो आपको यस करना, अगर आप नहीं है तो नो ही रहने देना। उसके बाद आपको फिर से यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे एक बार क्लिक करना है। हमने इस पर क्लिक किया और यहाँ पे लोडिंग चल रही है, देख करूँगा। हाँ, तो ये यहाँ पे लोडिंग हो गई है। उसके बाद एक और पेज आपके पास आया है प्रेफरेंस। आपको प्रेफरेंस देनी है कि कहाँ पे आप, जब आपकी सिलेक्शन हो जाएगी इसके बाद आप कहाँ पे जॉब करना चाहते हैं, अपनी डिस्ट्रिक्ट में करना चाहती है, किसी और डिस्ट्रिक्ट में करना चाहते हो, तो इसी के हिसाब से आपको यहाँ पे प्रेफरेंस देनी पड़ेगी। तो यहाँ पे ट्वेंटी प्रेफरेंस है, आप जितना चाहे आप अपने हिसाब से दे सकते हैं। जो जिस डिस्ट्रिक्ट में आप काम करना चाहते हैं, जॉब करना चाहते हैं, तो वो आप यहाँ पे सिलेक्ट करना। मैं रैंडमली कुछ भी सिलेक्ट करूँगा, आप इस पे ध्यान मत देना, आपको अपने हिसाब से सिलेक्ट करना है। तो ये मैंने सिलेक्ट किया। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे एक बार और क्लिक करना पड़ेगा और हम दूसरी मंजिल में आएंगे। यानी कि उसके बाद जो पेज आएगा, आ ये आ गया और एक पेज। यहाँ पे आपको क्या करना है, उसके बाद pending criminal proceedings if any, अगर आपने कोई क्राइम किया है, कोई क्रिमिनल केस है, तो वो यहाँ पे आपको मेंशन करना पड़ेगा। भाई यहाँ पे आप मेंशन कुछ मत करना, आपको हर किसी ऑप्शन पे नो ही करना पड़ेगा। अगर आपने यस किया तो फॉर्म फिलअप सॉरी फॉर्म आप सबमिट नहीं कर पाओगे, सबमिट नहीं होगा और आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अगर कोई क्राइम किया भी तो मत मेंशन करना यहाँ पे। उसके बाद आपके पास ऐसा एक पेज आता है और आपको क्या करना है, यहाँ पे आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पे आपको एंटर करनी पड़ेगी। सबसे पहले आपका जो टेंथ का जो बोर्ड है, J and K state board, C B S E, I C S E, NOS, other जो भी है, आप यहाँ पे इसको सिलेक्ट करना। मैंने जे के स्टेट बोर्ड को सिलेक्ट किया। उसके बाद आपकी परसेंटेज, टेंथ में आपकी परसेंटेज कितनी थी वो आप यहाँ पे सिलेक्ट करना। टेंथ की परसेंटेज सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे डेट एंटर करना पड़ेगा, आपने टेंथ कब क्लियर किया है वो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। तो ये मैंने सिलेक्ट किया। उसके बाद आपको यहाँ पे आई सी ट्वेल्थ में भी सिलेक्ट करना है। ये मैंने बोर्ड सिलेक्ट किया। उसके बाद परसेंटेज, ये मैंने परसेंटेज को सिलेक्ट किया। उसके बाद आपको यहाँ पे डेट मेंशन करना है, कब आपने ट्वेल्थ का जो रिज़ल्ट है वो कब डिक्लेयर हुआ आपका। अगर आपको नहीं पता तो आप मार्कशीट चेक कर सकते हैं, इस पर आपको अच्छी तरह से मिल जाएगा। टेंथ में भी आप चेक कर सकते हो, ट्वेल्थ का भी आप चेक कर सकते हैं। तो ये मैंने सिलेक्ट है। इसके बाद आपकी ग्रेजुएशन यूनिवर्सिटी, कौन सी यूनिवर्सिटी में आपने ग्रेजुएशन की है तो वो यहाँ पे आप यूनिवर्सिटी का नाम एंटर करना है। ये मैंने यूनिवर्सिटी का नाम यहाँ पे एंटर किया। उसके बाद आपको यहाँ पे ग्रेजुएशन कॉलेज, कौन से कॉलेज में आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट की है वो यहाँ पे आप एंटर करना है। तो ये मैंने ग्रेजुएशन कॉलेज यहाँ पे सिलेक्ट किया। उसके बाद आपको यहाँ पे ग्रेजुएशन परसेंटेज, ग्रेजुएशन में आपकी कितनी परसेंटेज है वो भी आप यहाँ पे एंटर करना। ग्रेजुएशन परसेंटेज के बाद आपको यहाँ पे ग्रेजुएशन रिजल्ट डेट भी एंटर करना पड़ेगा। जैसे आपने टेंथ ट्वेल्थ का सिलेक्ट किया वैसे यहाँ पे ग्रेजुएशन का भी डेट मेंशन करना पड़ेगा, रिजल्ट डेट।
ये मैंने यहाँ पे रिजल्ट डेट मेंशन किया है ग्रेजुएशन का। इसके बाद वेदर पोस्ट ग्रेजुएट, अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट है तो आपको यहाँ पे यस करना है, अगर नहीं है तो नो करना है। अगर अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट है तो आपको यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन यूनिवर्सिटी कौन सी यूनिवर्सिटी है, पोस्ट ग्रेजुएशन कॉलेज कौन सा है, परसेंटेज कितनी है और रिजल्ट डेट वो भी आपको यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा, मेंशन करना पड़ेगा। जैसे आपने टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन का सिलेक्ट किया वैसे ही यहाँ पे आपको पोस्ट ग्रेजुएशन का भी सिलेक्ट करना है। और इसके बाद आपको यहाँ पे पीएचडी, अगर पीएचडी किया है तो यहाँ पे यस करना है और यहाँ पे ये डिटेल्स आपको पीएचडी यूनिवर्सिटी और पीएचडी अवार्ड डेट आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। हम यहाँ पे नो ही करते हैं, तो अगर आप है तो आप यहाँ पे यस करना। उसके बाद आपको फिर से सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इस पर हम क्लिक करते हैं और यहाँ पे और एक पेज आपके पास आएगा। तो इसके बाद आपके पास ये वाला पेज आएगा और आपको क्या करना है, do you possess the prescribed education qualification as per advertisement notification. ये यहाँ पे बोल रहा है कि जो एडवर्टाइजमेंट नोटिफिकेशन पे क्वालिफिकेशन दी गई है, क्या आपकी क्वालिफिकेशन इससे रिगार्डिंग है, आपको यहाँ पे यस करना है, नो नहीं करना है। उसके बाद चॉइस ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर, आप कहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर रखना चाहते हैं, जम्मू में रखना चाहते हैं तो जम्मू पे क्लिक करना है, कश्मीर डिवीज़न में रखना चाहते हैं तो आप कश्मीर डिवीज़न पे ही क्लिक करना। और उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद और एक पेज यहाँ पे शो हो जाएगा, वो क्या है वो हम अभी देखेंगे। यहाँ पे प्रोसेसिंग चल रही है और यहाँ पे और एक पेज शो हो गया है, डिक्लेरेशन फॉर्म आपको यहाँ पे मिलेगा, आप इससे आराम से रीड कर सकते हैं। मैं नहीं पढ़ूंगा, आप भी इसको रीड करना। इसके बाद एग्री पे क्लिक करना है और सेव एंड कंटिन्यू पे एक बार और क्लिक करना है। तो और एक पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है और उसके बाद ये मेन पॉइंट है, आपको यहाँ पे signature अपलोड करनी है और आपका फोटोग्राफ अपलोड करना पड़ेगा। सबसे पहले आप यहाँ पे अच्छे से देखना, सबसे पहले आपको यहाँ पे फोटोग्राफ अपलोड करना पड़ेगा और दूसरे सेक्शन में, दूसरे बॉक्स में आपको आपका signature ठीक से देखना। और यहाँ पे ये भी दिया गया है कि जो आपका फोटोग्राफ है वो लेस देन वन एम बी होना चाहिए, एक एम बी से ज़्यादा होगा तो वो यहाँ पे अपलोड नहीं होगा और आपका signature भी एक एम बी से कम ही होना चाहिए। आपको मैं बताऊँ कि आपको कैसे रिड्यूस करना है आपका फोटोग्राफ। अगर आप अपने smartphone से फ़ोटो फ़ोटो खींचते हो, किसी का फ़ोटो शूट करते हो अपने फ़ोटो का या किसी डॉक्यूमेंट का या signature का, तो वो काफ़ी बड़ा होता है इसका साइज़। इसको रिड्यूस करना है, रिड्यूस कैसे करना है इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वो वीडियो मैंने वहाँ पे दे के रखा है, आप वो वीडियो अच्छे से देखना और इसको रिड्यूस करके यहाँ पे आप फोटोग्राफ और signature अपलोड करना। पहले बॉक्स में आपको चूज़ फाइल पे क्लिक करना है, फोटोग्राफ अपलोड करना है पहले बॉक्स में। यहाँ पे मैं फोटोग्राफ सिलेक्ट करता हूँ, डन पे क्लिक किया और यहाँ पे अब हम चूज़ फाइल पे क्लिक करके signature अपलोड करते हैं सेकंड बॉक्स में। ये हमने इस पर क्लिक किया और signature हम यहाँ पे अपलोड करते हैं। ये हमने signature और फोटोग्राफ दोनों अपलोड किए हैं। इसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इसके बाद हम इस पर क्लिक करते हैं और आपके पास पूरा फॉर्म निकल के आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पूरा फॉर्म आपके सामने शो हो रहा है। आप अब क्या करना है, आपको अभी कुछ नहीं करना है, इसको रीड करना है। जो भी आपने डिटेल्स एंटर की है यहाँ पे, क्या वो सही है? अगर वो कम्प्लीटली आपको लग रहा है कि ये डिटेल्स जो मैंने एंटर की है वो यहाँ पे सही है, तो इसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे check eligibility and continue to check eligible check eligibility and continue to fee payment पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं signature और फोटोग्राफ अपलोड हो चुके हैं। अब हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको पेमेंट करना पड़ेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि फ़ी पेमेंट, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं, जे एंड के बैंक और H D F C bank. यहाँ पे ज़्यादातर जे एंड के बैंक ही चलता है, तो हम इसी पे क्लिक करते हैं। आप अपनी मर्ज़ी से एच डी एफ सी भी सिलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद आपको कंटिन्यू टू पे पे क्लिक करते हैं। फाइनली आपको अब पे करना है। पेमेंट करने से पहले अपना फॉर्म अच्छी तरह से चेक करना। फिर आप अगर आपने एक बार सबमिट किया तो उसको आप फिर से एडिट नहीं कर पाएंगे, इसलिए बोल रहा हूँ कि इसको देख लो अच्छे से, उसके बाद आप पेमेंट करना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके पास ये पेज आया है, पेमेंट अमाउंट थ्री फिफ्टी, 350 आपको पे करना पड़ेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैसे पे करना है। सबसे पहले क्रेडिट कार्ड, अगर आप क्रेडिट कार्ड थ्रू पे करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कार्ड नंबर देना एंटर करना। इसके बाद कार्ड की जो एक्सपायरी डेट है वो यहाँ पे आप एंटर करना। इसके बाद सीवीवी कार्ड के पीछे आप देखना, इसके इस पे एक 3 डिजिट का कोड होता है, वो आप यहाँ पे एंटर करना। उसके बाद कार्ड होल्डर्स नेम ये भी कार्ड पे ही होगा, वो यहाँ पे आप एंटर करना। ऐसे यहाँ पे आपको 3-4 ऑप्शन मिल रहे हैं, debit card, debit card plus ATM pin, internet banking, जो भी आप यहाँ पे यूज़ करना चाहते हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आपको मेक पेमेंट पे क्लिक करना है और कुछ टाइम के लिए आपको वेट करना पड़ेगा और पेज को रिफ़्रेश मत करना। अगर आपने पेज को रिफ़्रेश किया तो उसको प्रॉब्लम आ सकती है, आपकी जो पेमेंट है वो पेंडिंग रहती है। आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा जब तक ये ट्रांजिशन कंप्लीट हो जाएगी अच्छे से, तब तक आपको वेट करना पड़ेगा। और जब आपकी ये ट्रांजेक्शन हो जाएगी इसके बाद आपको क्या करना है, आपको फॉर्म प्रिंट करना है, उसकी पीडीएफ फाइल आपको डाउनलोड करना है और फाइनली ये आपका सबमिशन हो गया है।
मैंने यहाँ पे अमाउंट पे नहीं किया है क्योंकि मैं आपको ये सिखा रहा हूँ। अगर आपको अमाउंट पे करने में भी कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप हमें Instagram पे भी आप मैसेज कर सकते हैं या फिर कमेंट में भी आप पूछ सकते हैं, हम आपके हर किसी बात का आंसर ज़रूर देंगे। और अगर आपने डोमिसाइल के लिए अप्लाई नहीं किया तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं, या फिर CLASS IV के लिए अप्लाई नहीं किया तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं कि कैसे आप अपने ही फ़ोन में, अपने ही स्मार्टफोन में आप घर बैठे अप्लाई कर सकते हैं विदाउट एनी एक्स्ट्रा चार्जेस। जो अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो जल्दी से एक लाइक करना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे ज़रूर प्रेस करना, ताकि जब भी हम कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे इसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। अब हमारी मुलाकात किसी और वीडियो में होगी, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, अल्लाह हाफिज़।